पुराने से पुराना बुखार हो, टाइफाइड का बुखार हो, मलेरिया का बुखार हो, खांसी हो, जुकाम हो, बुखार के बाद शरीर में कमजोरी हो, लीवर पर किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन हो, यह दवा रामबाण का काम करती है। पूरी वीडियो देखिए। आज मैं आपके लिए एक ऐसी दवा लेकर आया हूं जो मात्र डेढ़ सौ रुपये में है। अगर आप डेढ़ सौ रुपये खर्च कर सकते हो तो हॉस्पिटल का बिल बचा सकते हो। जी हाँ, ये एक आयुर्वेद की एक प्रभावशाली औषधि है और बहुत ही लाभदायक। आज से पाँच महीने पहले जब मुझे कोविड के लक्षण हुए थे तो इस दवा ने मुझे बुखार में बहुत राहत दिलाई, मेरी इम्यूनिटी पावर को बढ़ाया, बुखार के कारण जो मेरा शरीर कमज़ोर हो गया था उस कमजोरी को दूर किया और बहुत ही लाभदायक दवाई है। इस दवाई को जान लेते हैं, इस दवाई का नाम क्या है, किस प्रकार हमें प्रयोग में करनी है, कितनी मात्रा लेनी है, बच्चों को कितनी मात्रा देनी है, खाने में क्या खाएं और किन बातों का ध्यान रखें। नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Tau Ji Ke Desi Nuskhe में, जहां हम बात करते हैं स्वास्थ्य को स्वस्थ रखने की। दोस्तों, आप हमारे चैनल पर किसी विश्वास के साथ आए हैं और हम अपने चैनल पर उन्हीं वीडियो को दिखाते हैं जो आपके लिए अत्यंत लाभदायक है। अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जाके सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं। जान लेते हैं दवा के बारे में। आज हम बात करेंगे अमृतारिष्ट के बारे में। इस दवा का नाम अमृतारिष्ट है। आपको मिलेगी कहाँ से? किसी भी नॉर्मल स्टोर से ले लें, आयुर्वेदिक स्टोर से ले लें, पंसारी की दुकान से ले लें। कौन सी कंपनी की? चार से पाँच कंपनियां बनाती हैं, किसी भी कंपनी की ले लें। कौन कौन सी बीमारियों में काम आती है? आपकी इम्यूनिटी पावर कम है, आपकी इम्यूनिटी पावर को बढ़ा देगी। पुराने से पुराना बुखार हो, टाइफाइड का बुखार हो, मलेरिया का बुखार हो, मौसम बदलते ही आपको बुखार आता हो, खांसी हो, जुकाम हो, बुखार के बाद जो आपके शरीर में कमजोरी हो जाती है उस कमजोरी को दूर करती है। लीवर आपका भोजन नहीं पचा पाता, आपके लीवर में सूजन है, इन्फेक्शन है, उसमें बहुत ही लाभदायक है। नियमित रूप से लीजिए, परहेज कीजिए, सो एक परसेंट रिजल्ट देगी। दोस्तों, ये रामबाण का काम करती है। अब जान लेते हैं खाना क्या है, हमें कितनी मात्रा लेनी है इसकी। इस दवा को देने से पहले पहले से अच्छी तरह हिला लें। जो इसमें जड़ी बूटियाँ होती हैं वो बैठ जाती हैं नीचे। और जो पाँच साल से कम उम्र के बच्चे हैं, दो साल तक, उनको मात्र दो दो एम एल दें, दो दो एम एल। और जो पाँच साल से दस साल के बच्चे हैं उनको पाँच पाँच एम एल। और जो दस साल से पंद्रह साल के बच्चे हैं उनको दस दस एम एल। और जो उससे अधिक है उनके लिए पंद्रह से तीस एम एल दवाई देनी है। जी हाँ, पंद्रह से तीस एम एल देनी कब है? खाना खाने के पंद्रह से बीस मिनट बाद। जितनी आप दवा लें, ध्यान रखें, जितनी आप दवा लें उतना ही पानी मिलाएं। पानी या तो गुनगुना होना चाहिए या ताज़ा होना चाहिए। खाने में क्या खाएं अब? जितना हो सके उतना हल्का भोजन लें। दलिया है, खिचड़ी है, दाल है, सूप है, चीकू है, पपीता है, जितना हो सके उतना हल्का खाना खाएं। तली हुई चीज़ें, लाल मिर्च, गरम मसाले, मैदा की चीज़ बिल्कुल ना खाएं। जब तक आप बीमार हैं, जब तक आप बिल्कुल ना खाएं ये चीज़ें। आपको ये चीज़ें छूनी भी नहीं है और नियमित रूप से लेनी है आपको, जो मैंने अभी बताया है। खाना खाने के बाद पंद्रह से बीस मिनट बाद गुनगुने पानी में या ताज़े पानी में लेनी है आपको ये। अगर आप नियमित रूप से एक सीसी पी लेते हो परहेज बना के, बुखार के बाद जो शरीर में कमजोरी आती है उसे दूर करेगी, लीवर में कैसी भी परेशानी हो उसे दूर करेगी, कैसा भी बुखार हो, खांसी हो, जुकाम, सबको दूर करेगी दोस्तों। बहुत ही लाभदायक और बहुत गुणकारी है। और हमारी जो कल वीडियो आएगी वो हैजा, उल्टी, दस्त के ऊपर रहेगी। आपको यह वीडियो कैसी लगी हमें बताएं। अगर आपको कोई सवाल या सुझाव है तो हमें कमेंट करें ज़रूर, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों।